उनको पता था के रावज आवन्यू कोर्ट से जमानत मिल जाएगी इसी लिए उनोंने एक और शड्य अंत्र रचा और सुप्रीम कोर्ट में जिस दिन अर्विन केज रिवाल जी की जमानत का केस आना था उससे पिछले दिन अपने एक और राजनेतिक हथ्यार CBI से अर्विंध केजडीमाल जी को गिरफतार करवा ला क्यों किया गिरफतार CBI से? सिर्फ और सिर्फ इसलिए गिरफतार करवाया कि अगर इडी के केश में जमानत मिल गई तो अर्विंद केजरी वाल जी बाहर आकर दस गुना स्पीड से दिल्ली के लोगों का काम करने लग चाहिए और भारतिय जन्ता पार्टी का शड्यांत्र रुकता नहीं है इसलिए सी लिया की केस में रेस्ट किया कि मैं आज भारतिय जन्ता पार्टी को ये कहना चाहती है कि इस देश के एक के बाद एक हर न्यायाले ने आपके शड्यांत्र का परदा फाश्य किया एक के बाद एक नियायाले ने कहा है कि अर्विन केजरिवाल जी के खिलाफ सुबूत नहीं है और आज एक के बाद एक हर नियायाले अर्विन केजरिवाल जी को समानत दे रहा है मैं भार्तिय जन्ता पार्टी को ये कहना चाहूंगी कि अपना घमंड खतम करिए अपना आंकार खतम करिए और बाकी पार्टियों के खिलाफ लोगतंत्र के खिलाफ शड्यंत्र रचना बंद करिए सत्य परेशान हो सकता है लेकिन पराजित नहीं हो सकता अर्विंद केजरीवाल की ये जमानत आज पूरे देश के सामने ये सांफ कर देती है कि अर्विंद केजरीवाल सकते के साथ खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहें अब मैं चाहूंगी के संदीज जी और सौरग जी अपनी बाद कर देए आज माननी सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है, वो पूरे देश के लिए एक ऐथिहासिक फैसला है कई फैसले ऐसे होते हैं जो देश के लिए एक दिशा निर्धारण का काम करती है आज जो फैसला आया है वो बड़ा स्पस्ट कर देती है कि जो तथा कथित शराब घोटाला भारती जनता पार्टी द्वारा जो रचित है वो पूरी तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने उसको ध्वस्ट कर देता सुप्रीम कोर्ट में जाने से पहले इस पर स्पेशल कोर्ट पीमले स्पेशल कोर्ट का ओर्डर आया था उस ओर्डर को पढ़ने पर किसी भी व्यक्ति के मन में ये संदे नहीं रहेगा कि ये केस क्या है उस ओर्डर में तीन चार चीज़ें बड़ी स्पस्त लिखे हुई है कि कोई पैसे का लेंदें नहीं हुआ है दूसरा पैसे की कहीं एक चवन्नी की बरामत नहीं हुए तीसरा अर्विन केजरीवाल जी का और पार्टी का दूर-दूर से किसी चीज में कोई नाता ही नहीं है जब corruption ही नहीं है इस पे तो नात्य का सवाल ही नहीं है और सबसे important चीज़ कि उसमें ED के intent को ये mark करने वाली बात है court के order में ED के intent पे बड़ा question mark लगा है कि ED जो है बड़े एक malafide intent के साथ काम कर रही है ये बहुत बड़ी बात है जब कोई एक agency अपने खोटे नियत के साथ किसी पक्ष के साथ विभार करती है तो वो बहुत गंभीर विशय हो जाता है special court के बाद मुद्दा आज supreme court में आये supreme court में एक बड़े प्रशन पर विचार किया जा रहा था और बड़ा प्रशन क्या था वो बड़ा प्रशन ये था कि क्या ये पूरे का पूरा अरेस्ट ही illegal है तो court ने अपने तरीके से अध्यन करके इसको बड़े बिंच के पास भेजा है जो भी होगा वो देश के लिए अच्छा ही होगा दिशानेरधारन होगा आगे लेकिन court ने interim bail grant किया है अर्विन केजरिवाल जी को अब आपको ये समझना होगा कि पीए मिल्ले में जब सारे तक्षय और साक्षयों को देख कर सभी सबूत ये जो दिये है उसको exhaust करने के बा हर court में आपको मूं की खानी पढ़ रही है और ये case सिर्फ आपके द्वारा रजित एक circus है तो इस circus को बंद करिए देश का और जनता का और खास करके दिल्ली की जनता का समय व्यर्थ ना करें नरेंद्र मोदी जी ने अमिश्या जी ने और भारती जनता पार्टी ने इस दे तो भाजपा के मोदी जी और अमिश्या के कारेकाल में एक ही चीज मिले है उस देश को और वो है ये ताना शाही की ऐसी विवस्था जिसमें जिस राजनेतिक दल और राजनेता को ये सामने से हरा नहीं सकते या उनको उनका सामना नहीं कर सकते उनको गलब तरीके से fraudulent तरी चीज मिले करें नहीं है देश को आगे लेकर जाना है हम सब मिलकर जब अच्छी राजनीती करेंगे तभी देश आगे बढ़ेगा मेरा ये फिर से रिक्वेस्ट है माननी प्रधानमंतरी जी से और अमिश्या जी से कि ये घंडी राजनीती से बहार आईं और अच्छी कर दरता कि बेंच ने जो सुप्रीम कोड की छुट्टियों से पहले अपना और रिजर्व किया उसको आज में सुनाया कि उसके अंदर सुप्रीम कोड के सामने ये सवाल थे कि अगर एडी प्यमले एक्ट के अंदर अडर सेक्शन 19 अरेस्ट करती है कि आगर अन्डर सेक्शन 45 को उसके अंदर देल की बात सोचता है कितो शेक्शन 19 के अंदर जब एडी जैसी है वह वह करती है तो उसका जिशीन है वह सब्जेक्टिव है नहीं को इतन से धांक में यह किस पर आरेस्ट कर रहे हैं और वह सेक्शन 19 बसहें अदर अफ़र की उपीनियन है तो अगर किसी कानून के अंदर वेल के प्रावधान इतने सक्थ हैं जितरी सक्षें 45 में हैं तो उसमें अरेश्ट का थ्रेश्टोड भी हाई होगा ऐसा नहीं हो सकता कि आप बात बात पर पर अरेश्ट कर ले और फिर बेल ना दे अगर बेल असान है किसी कानू उनमें बेल मुश्किन है तो उसमें अरेस्ट होने भी क्या कि लगाने करेक्ट तो है कि इसको बिना करेक्ट करेकर लेंगे तो बेल के कि सिधान दिये हैं कि अगर बेल मिलना किसी कानूं के अंदर कठिन है तो उसके अंदर अरेस्ट का थर्षोल भी हाई होना चाहिए सुप्रीम कोट में नीड एंड नेसेसिटी और बेल के बारे में कहा और सुप्रीम कोट तेसरी बात सुप्रीम कोट ने कहीं के अर्विन के ज्रिवाल के उपर मुगद्मा है ऐसे में मुख्य मंत्री रह सकते हैं यह यह नहीं है इसाब वो उनके उपर मुकदमा हो गया वह अरेस्ट हो गए तो अर्विन के जीवाल को स्टीफा देना चाहिए तो वह हाइप कोट में बहुत करी और अन्तता सुप्रीम कोट में यही बात करी कि वह मुख्यमंतरी रहेंगे यह नहीं रहेंगे इसमें कोड कोई दखल नही देना चाहता हूं जो इसकेंद्र सरकार के अत्याचार से पिछले कई सालों से लड़ रहे हैं और खास तौर पर पीए मेले के कारण उनके उपर अलग-अलग मौकों पर अत्याचार किया जा रहा है कि मैं यह समस्ता हूँ जुडीशरी भी आपके समाज का ही एक रिफ्लेक्शन होता है आज पूरे देश में इस बाद की चर्चा है कि जिसको चाहे भारतिये जनता पार्टी की केंदर सरकार मुकदमों के अंदर फसाती है कि मुकदमों में फसाने के बाद अपने राजनितिक प्रति दंवियों को जेल में डाला जाता है जेल में डालके उनके एक प्रेशर बनाया जाता है यदी भारतिये जनता पार्टी के सांथ मिल जाये उनकी ओपर वह अब यह बात लगबग साफ हो गई है न्यायलों के सामने की एडी के मुकदमें सिर्फ और सिर्फ राजनितिक द्वेश्ट की भावना से और उनको आंधुष्ट करके भार्तिय जन्ता पार्टी में लाने की भावना से केंदर सरकार लगा रही तो कोट्स इस चीज़ को रिफ कि यथी इस विकलार वितात यस जसने पोढ़ए उसको यही नहीं मालूम कि लोऔर को ने किस बात पे बेंदी है्लोर कोट में क्या दलीले मानी हैं क्या धलीले खारिच कुछी है उस फैसले को बिना देखे हई कोड़ाई और यहां श्रू हम गई तो हूँ तो भी जो बात साफ है कि केंदर सरकार एक विछ हंटिंग कर रही है कि वो तो आतिशी चेहिदे में बताया कि देखिए बार बार पहले सुप्रीम कोट ने इंटरिम बेल दी पीम मेले में मिलती नहीं हमें मिली फिर लोर कोट में न्यायविंदू जी ने उनको बेल दी अग देश की यह बात के अंदर सरकार को समझ में आ गई जी कि अब गई भैस पानी में अब अर्विंद केजरिवाल बाहर निकलने वाले हैं इसलिए CBI जो है रातो रात अर्विंद केजरिवाल केहां गई त्यार के अंदर उनको उनने अरेस्ट किया दो दिन के लिए फॉर्मैलिटी के अर्विंद केजरिवाल जी की बेल सुप्रीम कोट में हो गई तो उनको उसके बाद भी जो है जेल में रखा जाए बट मैं यह मानता हूं PC Act जो होता है सब्सक्राइब च़्छान के अंदर स्वाग्ट साबित करना पड़ एकूज्द सब्सक्राइब करना पड़ता है कि में बेकसूर हूं तो इसके अंदर बैल और फ्रूफ प्र उपर है और मुझे रखता है में तो बहुत सारे जो एक्यूज है एक्साइज के इसके अंदर उन सबको बेल मिल रखी है वो सिर्फ प्यम्ले के अंदर जो है उनको बेल ने मिली ती जिसकी वह से वो जील में थे तो इट सर्माटर ओफ आइटिंग संब टाइम कि यह सीविया की बेल के अंदर मामला जाओ चौने जलिए टका के अंदर मामला आएटिंग से वो जाइब बेल जाइब टाइब तूर डिए उन्दर मामला आएफ जलिसका का बेल है जिसके अंदर में कर दो जहां टाओ ए्ट टूर में आजर में